असिस्टन्ट प्रोफसर यानि निश्कासित असिस्टन्ट प्रोफसर आपसे अपनी बात कहने आया हूँ ये इस समय का माहौल है, इस देश का माहौल है जिन्हें इस समय जो काम करना चाहिए वो वो काम नहीं कर रहे और जिन्हें जो नहीं करना चाहिए वही वो काम कर रहा है ऐसे वक्त में हम यहां क्यों आए हम असल में इस देश की सबसे जरूरी सवाल सिक्षा के सवाल पर पुरे देश का ध्याना करसेट करना चाहिए और वह इसलिए करना चाहिए कि इस समय बहुत सारी बरवादियां तो दिख रही हैं लेकिन इस देश की सबसे बड़ी बरवादी जो सेक्षन संस्थानों की हो रही है वो शायद इस देश के बाकी लोगों को नहीं दिख रही है लेकिन हमें दिख रही है और हम उसको उसकी बरबादी के शिकार भी हो रहे हैं और इसलिए हम ये प्रेस कॉंफेंस कर रहे हैं हम इसके आखिर में भी बात भी करेंगे कि इस प्रेस कॉंफेंस के बाद क्या होगा फिलहाल मैं विश्वद्याले से निश्कासित किया गया और इसकी पीछे क्या वज़े है वो लिखित नहीं और जिन्हें हमारी जगह पर रखा गया उनकी मेरिट पब्लिक दोमेन में नहीं इस प्रेस कॉंफिंस से हम ये जानना चाहते हैं कि बतौर नागरिक या देश के बाकी लोग भी अगर इस बात से सहमत होंगे तो उन्हें भी ये जानने का हक है कि देश के किंद्री विश्वद्यालियों में नियोक्ती प्रक्रिया ये कैसी है कि 4-6-10 लोग बैट करके आखिर में निड़े ले लेते हैं कि हम किसको रो नौक्री पर रख रहे हैं और ये कोई सामाने नौक्री नहीं ये एक विश्वद्यले के प्रफसर की नौक्री है सेंटर यूनिवर्सिटी के प्रफसर की नौक्री है और जो इस कदर भ्रष्टाचार में लिपता है कि वो किसी को भी चुन-चुन कर नौक्री से निकाल रहे और अपने विचार धारा के लोगों को अपने पार्टी के कैडर के लोगों को और जिनके मेरिट बहत खराब है उनको अपने अन्शंसाओं पर नौक्री दे रहे और अगर ऐसा होता रहा जिसके शिकार मैं अकेला नहीं मेरे जैसे दिल्ले विशुद्याले के तकरीबन हजार प्रोफसर हुए हैं जो कोई 4 साल पढ़ाया तो कोई 14 साल पढ़ाया कोई 20 साल पढ़ाया और 24 साल में पढ़ाने वाले लोग ने उपर से निकाल दिये गए तो जो नियम काईदा बना है उसके शिकार तो वो लोग भी हुए जो कुछ नहीं करते थे जो जिनकी मेरिट नहीं चेकी जाती दिल्ले विशुद्याले और देश के तमाम में शुद्याले में एक मिनट डिर्ड मिनट दो मिनट के इंटर्व्य होते जिनमें काईदे से दो सवाल में नहीं पूछे जा सकते लेकिन उस पर आपकी पूरी किसमत का फैसला किया जाएगा एकड़मिक मेरिट का कोई मतलब नहीं बिहार सरकार में असिस्टन प्रोफसर की नियुकती होती है तो सव नंबर में से पचासी नंबर एकड़मिक होते हैं जो लाश्ट मेरिट में जुड़ते हैं पंदर नंबर का इंटर्व्य होता है इंटर्व्य बोर्ड के सामने इंटर्व्यू देने कौन है इसके कोई पहचान साव जिनक नहीं है और हमारे यह चुन के रखा जाता है कि आजकल सुन रहे हैं दिल्ले विश्वध्याले में परचियां चल रहे हैं अगर एक रंग की परचिया तो इसका मतलब यह कि यह दूसरे रास्ते आएं दूसरे रंग की परचिया तो दूसरे रास्ते आएं इसलिए हमने जो प्रेस विश्वध्याप्ति में मांग बनाई है पहली ही बात है कि देश के विश्वद्यालियों पर एक सरकारी विचारधारा का हमला हो रहा है और जो लोग उस विचारधारा से असेमत हैं उनको विश्वद्यालियों से बेदखल किया जा एक तरफ वो प्रोसेस फॉलो कर रहे हैं तो हमारे जैसे हजारों लोगों को बेदकल कर रहे हैं और दूसरी तरफ जब वो अनैतिक होते हैं तो हमारी साथी डॉक्टर रितू की तरफ जूठे आरोप लगाकर गलत तरह के दस्तावेज लगा कर उन्हें बेदखल कर देते हैं विश्वद्याले आज के तारीक में यहां पहुंचे हैं अमरित काल चल रहा है विश्वद्याले का यह हाल है हम दूसरी मांग अपने प्रेस कॉंफरेंस में इस प्रेस्वग्यप्ति में रखना चाह रहे हैं कि जो नियुक्ती प्रक्रिया बेहत घटिया है ब्रश्टा चाह रही है और भेदभाव कारी है इसलिए हम इस तरह कि तमाम चीजों के उपर गहरे सवाल खड़ा करना चाहते हैं ये नियोक्ती प्रक्रिया बेहत कम मेरिट वाले लोगों को, मिसाल के तोर पर मैंने बार बाद में ये कहना शुरू किया, कि मेरी मेरिट में API स्कोर 96 है, कुछ ऐसे भी लोग होंगे जिनका 98 होगा, 100 होगा, उनको निकाल करके 50 API, 52 API वाले, किसी अपने प्रोफेसर के रिष्टेदार को, किसी पार्टी के कैडर को, ये दिल्ले विशुद्याले में अगर नोकरी दी जा रही है, तो इसके दो सवाल है, कि अगर नोकरी दी जाती है, तो वो हमारी मेरिट चेक कर दी जाती है, या हमारी विचार धारा देख कर दी जाती है हम इस देश के नागरिकों की तरफ से ये सवाल देश की सरकार से पूछना चाहते है और दूसरी बात अगर मेरिट देख कर के नोकरी दी जा रही है तो वो जो कम मेरिट के लोगों को असिस्टन प्रोफसर आप यूनिवर्सिटीज में बना रहे है आप लाखों बच्चों का भविश्च अंदकार में टेकर रहे है और अभी हमारी साथी एकड़मिक काउंसिल की मेंबर माया जी ने बताया भी बच्चे लिख करके कंप्लेन करने कि इस टीचर को पढ़ाने नहीं आता क्योंकि मेरे जगवे जिनने नौकरी दी गई वोने स्कूल से लाकर करके महां रख दिया गया तो वो किसके लिए वश्चो देले बरबाद किया रहे है जो बच्चे माँ पढ़ रहे है और उसके बाद हमने ये सवाल उठाया कि तमाम तरह के भेभाव किये जा रहे है पाठिक्रम बदले जा रहे है निव एजुकेशन पॉलिसी कहती है कि 40% सिल्वस आउनलाइन बोन में चला जाएगा उसके बाद वो कह रहे है कि सोया मैप के बाद हेफा बनेगा लोन लेकर क्या पढ़ाई करेंगे अगर आपकी जेब में पैसा है तो पढ़ाई कर सकते हैं बाजार में बिटने वाले सिल्वस बनाए जा रहे हैं एक विचारधारा के आधार पर वो सारी चीज़ें की जा रहे हैं इसलिए हम इस मांग को उठाना चाहते हैं नबे के बाद ये आखरी बात कहुंगा चोकि बाकी बहुत सारे लोग मेंबर अफ पार्लियामेंट हमारे बीच में हैं विश्व द्यालेओं से जुड़े हुए लोग हैं बहुत जादा बातें न करकर कि ये आखरी बात पूरे देश में सिक्षा बिवस्ता चौपट हो रही है और अगर हम सिक्षा बिवस्ता के लाव लेने वाले लोग आज उचित समय पर देश के सामने प्रेस कॉंफरेंस करके ये नहीं बताए कि आपके विश्व द्याले में एक प्रोफेसर उसको जाती के नाम पर प्रताडित किया जा रहा है उसको मेरिट के नाम पर उसको बाहर किया जा रहा है ब्रश्टा चार से शिकार लोगों को वहां पर नौकरी दी जा रही है तमाम तरह के कम मेरिट वाले लोगों को प्रोफेसर बनाया जा रहा है और ये पूरा का पूरा विश्वद्याले जिसमें 90 के बाद पहली बार तो देश के बंचे शोसित बच्चे विश्वद्याले की दलीज तक पहुँचे पहली बार वो विवस्तित तोर पर प्रोफसर बनने वाले हैं तो जंडे वालां से जो मेरिट आ रही है वो इस विश्वद्याले को कहां छोड़ेगी और हम ये आरोप लगाना चाहते हैं इस प्रेस कॉन्फेंस के जरिए कि क्यों ना इंटर्विव बोर्ड में जो लोग बैठ रहे हैं उनके फोन कॉल की रिकॉर्डिंग चकी जाए पहले इंटर्विव बोर्ड के पहले उसके पास किसका फोन आता है इंटर्विव जब ले रहे होते हैं तब किसका फोन आता है इंटर्वियों के बाद उनके बस किसका फोन आता है कौन तहीं करता है जो चार लोग किसी और की वज़े से विश्वद्याले में प्रोफसर बन गए कुलपती बन गए प्रिंसिपल बन गए अगर वो किसी शाखा के सदसे होकर के भी प्रोफेसर और प्रिंसिपल बन सकते हैं तो उनकी विचारधारा से अलग राय रखने वाला भी उस विश्वद्याले में प्रोफेसर क्यों नहीं बन सकता है है और अगर यह सवाल पूरे देश का सवाल नहीं बन पाया कि विश्वद्याले का मतलब यह वैश्वद्यान के केंद्र और यहाँ पर तो ग्लोबल नालिज की बात की जाती है और उन विश्वद्याले को एक विचारधारा और एक सरकार में अगर महदूत कर दिया तो नब्बे के बाद जो यह पहली पीड़ी के वंचे शोषे गरीब कमजोर के बच्चे विश्वद्याले की खेत खलियान से निकल कर मजदूरी किसानी से करकर यहां तक पहुँचे हैं अब उनके लिए इक बरबाद विश्वद्याले खंड हर बनके इंतजार करेंगे अगर आपकी जेब में पैसा है तब इसको आप पढ़ सकेंगे ऐसलिए इस प्रेस कॉन्फेंस का मकसद यह है कि अगर इस देश के नागरिक हमारी बातों से सहमत होते हैं और सिक्षा और स्कूल कॉलेज विश्वद्याले की बरबादी को देख पा रहे हैं तो आज से हम सिक्षा बचाओ संविधान बचाओ मुहीम कैसा तमाम सवालों को एक करके देश भर की सिक्षा बेता पर एक देश को जागरुक करना चाते हैं कि इस विश्वद्यालेओं को बचाइए जिन्होंने हम जैसे लोगों को तयार किया है हमने विश्वद्याले में पढ़कर के यहां तक पहुँचने का सफर तै किया पर कैसे तेंग करना है आपने मुझे सुना बहुत बहुत धन्यवाद